नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे Lumbar Hernias के बारे में। Lumbar Hernias हमारे लेटरल साइड में होते हैं, यानी कि ये जो रिब केज है, रिब्स के नीचे और जो पेल्विक बोन है इसके ऊपर के हिस्से के बीच में जो सॉफ्ट टिश्यू है, इनमें होने वाले हर्नियाज को Lumbar Hernia के नाम से जाना जाता है। इनके क्या Symptoms हैं, ये कैसे प्रेजेंट करते हैं, इसे आप कैसे पहचानें, इसके टेस्ट क्या होते हैं, इसकी मैनेजमेंट क्या होती है, ये सभी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। Lumbar Hernia साइड पे होते हैं और ये लेस कॉमन होते हैं एज़ कंपेयर टू जो कोई सामने वेंट्रल हर्नियाज देखे जाते हैं, जैसे कि अम्बिलिकस, अम्बिलिकस के ऊपर या नीचे के हर्नियाज। इसलिए ये लेस कॉमन होने की वजह से और पेट के लेटरल साइड होने की वजह से एट टाइम्स इन्हें पहचानने में लोग देरी करते हैं और इनके डायग्नोसिस डिले हो सकते हैं। जिस तरह से बाकी हर्नियाज में एक स्वेलिंग फील होती है, वैसे ही इन हर्नियाज में भी लेटरल साइड में एक स्वेलिंग फील पेशेंट कर सकते हैं, या पेशेंट का वेट कई बार ज़्यादा होने की वजह से या हर्निया का साइज़ छोटा होने की वजह से स्वेलिंग की बजाय पेशेंट सिर्फ पेन ही फील कर सकते हैं कि उन्हें लेटरल साइड में एक परसिस्टेंट पेन हो रहा है जो कफ करने से या एक्सर्शन से बढ़ता है और अदरवाइज़ कम हो जाता है। तो इस कंडीशन को भी एक सिम्टम Lumbar Hernia का माना जा सकता है। इसके बाद अगर हर्नियाज में कॉम्प्लिकेशन आ जाए, जैसे दूसरी हर्नियाज में अगर ये हर्नियाज में इंटेस्टाइन फंस जाती है तो सिवियर पेन, वॉमिटिंग, ये सब भी पेशेंट फील कर सकते हैं। हर्नियाज को डायग्नोज कैसे करें? जब आपको ऐसा कोई सिम्टम है तो आप डॉक्टर्स के पास जाइए, वो इस जगह को फील कर कर एक स्वेलिंग को फील कर सकते हैं, आपको कफ कर कर इस हर्निया को बढ़ाकर उसके फील कर सकते हैं। ये हर्निया बाहर अंदर जाता है, उससे भी एक निशानी मिलती है कि ये हर्निया का सिम्टम है। और इसके बाद कुछ टेस्ट किए जा सकते हैं, जैसे कि एक सिंपल अल्ट्रासाउंड, उस पर भी एट टाइम्स हर्निया पिक हो जाता है, और अगर उसमें डाउट है then we can do a CT scan या एमआरआई, जिसमें बहुत क्लियरली हर्नियाज देखे जा सकते हैं। इन हर्नियाज के कारण क्या हैं? ये अपने आप भी हो सकते हैं, जैसे कि इस एरियाज में सुपीरियर और इंफीरियर लंबर ट्रायंगल्स में कुछ कुछ वीकनेस रहती है, मसल्स के ओवरलैप में थोड़ा गैप रहता है, और उस कारण से भी इस एरियाज में ये कोई इंटेस्टाइन या ओमेंटम बाहर आ सकता है और आप हर्निया के शिकार हो सकते हैं। इसके बाद अगर पहले इस एरिया में कोई कट लगा है, जैसे कि कोई किडनी की सर्जरी, कोई यूरेटर की सर्जरी, ऐसा कोई ऑपरेशन हुआ है, तो उससे भी इस एरियाज़ के मसल वीक होने की वजह से यहाँ पर ये हर्नियाज बन सकते हैं। इन हर्नियाज को ठीक कैसे करते हैं? वेल, जैसे बाकी हर्नियाज में भी ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरह इस हर्नियाज को भी ऑपरेशन के थ्रू ही ठीक किया जा सकता है। ज़्यादातर केसेस में लैप्रोस्कोपिक सर्जरी इसमें कामयाब रहती है। बहुत छोटे छोटे होल से ही हम इस हर्निया के आगे का जो कंटेंट है उसे रिफ्लेक्ट करके इसके पीछे जो चीज़ हर्निएट कर गई है, यानी कि ओमेंटम है या फैट है जो इस होल में से बाहर जा रही है, उसे वापस पेट में ला सकते हैं और ये दोबारा ना हो इसलिए इसके ऊपर एक मैश बिठा सकते हैं हर्निया के डिफेक्ट को क्लोज करने के बाद। लैप्रोस्कोपिक सर्जरी से बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। कट बहुत छोटा होता है, रिकवरी बहुत फास्ट होती है, दोबारा होने का रिस्क भी कम रहता है, निशान बहुत कम आता है और आप बहुत जल्दी अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस जा सकते हैं। If you like our videos, kindly like, share and subscribe. Will be very thankful. Thank you.